हेलो दोस्तों, HINDI KI BINDI चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे हिंदी निबंधों के ऊपर। तो इसके पहले भाग का मैंने कल आपको वीडियो बना के दे दिया था। कुछ निबंध जो थे वो रह गए थे जिनके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए एक शॉर्ट नोट जो है डिस्क्रिप्शन उसके बारे में, निबंधों के बारे में उस पर हम चर्चा करते हैं। तो पहला निबंध है हमारा आचरण की सभ्यता। इससे पहले मैं बता दूं कि जो पिछले वाले वीडियो की लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां जाके आप वो पुराना जो इसका पहला पार्ट है वो आप देख सकते हैं। तो चलिए आज हम इसके दूसरे पार्ट को देखते हैं। तो पहला जो निबंध है इसमें वो है आचरण की सभ्यता, जिसके लेखक हैं सरदार पूरण सिंह। तो इस निबंध में उन्होंने आचरण के महत्व को बताया है। विद्या, साहित्य, कला, धन से भी अधिक आचरण को जो है श्रेष्ठ उन्होंने बताया है। अच्छे आचरण के लिए हृदय में प्रेम, दया, नम्रता और उदारता होनी चाहिए। और इसके लिए उन्होंने गरीब पहाड़ी किसान व शिकारी राजा के माध्यम से जो है आचरण को स्पष्ट किया है। उनकी कहानी बता के उन्होंने ये चीज़ स्पष्ट की है। ऊंच नीच द्वेष भाव समाप्त करने की जो बात है वो कही गई है और सर्वत्र मानवता स्थापित करने की बात कही गई है। और सभी के अंदर आपको राष्ट्रीय देशभक्ति की भावना जो मिलेगी तो सब जो है प्रेम व एकता स्थापित करने के बाद सबने अपने निबंधों में कही है। अगला निबंध है श्रद्धा और भक्ति, जिसके लेखक है रामचंद्र शुक्ल जी। ये उनके निबंध संग्रह चिंतामणि भाग एक में संकलित है, जिसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी। इस निबंध में सत्रह निबंधों का संकलन है, जिसमें श्रद्धा और भक्ति भी एक निबंध है। तो श्रद्धा की परिभाषा उन्होंने इस प्रकार से दी है कि किसी मनुष्य में जनसाधारण से विशेष गुण या शक्ति का विकास देख उसके संबंध में जो एक स्थायी पद्धति हृदय में स्थापित हो जाती है उसे श्रद्धा कहते हैं। किसी के लिए जो मन में भाव उत्पन्न हो वह श्रद्धा है। श्रद्धा जो है वह तीन प्रकार की है, प्रतिभा, शील, साधन, संपत्ति। तो ये उन्होंने तीन प्रकार की बताई है। श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम जो है वो भक्ति है। तो इस प्रकार से उन्होंने श्रद्धा और भक्ति के ऊपर जो है अपने विचार प्रकट किए हैं। तो निगमनात्मक शैली में लिखा गया है और किसी भी निबंध की अगर बात करें तो पहले वे उन पे अच्छा सा चिंतन करते हैं, अच्छे से बताते हैं और केवल वो बताते ही नहीं, उसका उदाहरण दे के हर बात वो अपनी स्पष्ट करते हैं। ये शुक्ल जी के निबंधों की खासियत है।
अगला निबंध है नाखून क्यों बढ़ते हैं, जिसके लेख, लेखक है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। ये एक ललित निबंध है और नाखूनों को बार बार काटे जाने पर भी उनका बढ़ना, इसको उन्होंने सभ्यता और विकास के साथ जोड़ा है। तो यानी हम एक थोड़ी सी बात, उनकी छोटी सी बेटी ने, छोटी बेटी ने जब ये प्रश्न किया कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो इस पर जो उन्होंने विचार किया और पूरा का पूरा एक निबंध जो है उन्होंने इस पे तैयार कर दिया। तो नाखूनों का बढ़ना उन्होंने सभ्यता और विकास के साथ जोड़ा है। नाखूनों का बढ़ना आदमी की पार्श्विक प्रवृत्ति व संघर्ष चेतना का प्रमाण माना है। नाखूनों का काटना जो है वो सौंदर्य बोध और सांस्कृतिक चेतना का प्रतीक उन्होंने माना है। इस निबंध में उनके भारतीयता की जो महत्ता है, सामाजिक व्यवस्था है, राजनीतिक चिंतन है, भाषा, संस्कृति आदि पर जो है प्रकाश डाला गया है, आदि के विषय में बताया गया है। अगला निबंध है महाकवि की तर्जनी, जिसके लेखक हैं कुबेर नाथ राय जी। इसमें राम कथा को आधार बनाकर रसबोध, मौलिकता और शीलबोध का चित्रण जो है वो किया गया है। इस निबंध में 18 निबंधों का संग्रह है। इसमें वाल्मीकि रामायण, रघुवंशम, उत्तर रामचरित, माधवचरित, माधव कंदली इत्यादि रामचरित मानस से संबंधित संग्रह है। तो जैसे कि रामकथा पे आधारित है तो ये रामायण रामकथा से संबंधित जितने भी हैं उन सबको इसमें लिया गया है। इसमें सात वाल्मीकि परंपरा पर विचार किया गया है। प्रजापति कवि, शुक्र उष्णा, महर्षि च्यवन, प्राचीस्तस, वाल्मीकि, वेदव्यास और रत्नाकर। यह जो है एक प्रतीकात्मक कथा प्रतीकात्मक कथात्मक निबंध है, जिसमें राज्य सत्ता यानी कि इतिहास और काव्य के बीच जो है वह संबंध बताया गया है। सत्ता जब भी उपद्रव करेगी, महाकवि की जो तर्जनी है वो उठेगी और रोकेगी। अगली, अगला जो निबंध है वो है अस्थि की पुकार हिमालय, जिसके लेखक हैं विद्यानिवास मिश्र जी। तो ये जो है एक ललित निबंधकार है, तो ये उनके द्वारा लिखा गया एक ललित निबंध है। तो अस्थि का क्या अर्थ है? तो अस्थि जो है वो संस्कृत शब्द है और हिंदी में इसका जो है अर्थ होता है है, और ये वर्तमान का परिचायक है, वर्तमान का बोध कराता है, ना ये भूतकाल का ना भविष्यकाल का, ये वर्तमान का बोध कराता है। इसमें एक बात कही गई है, हो सकता है पूछ भी ले, तो विद्यानिवास जी हिमालय मुझे बुला रहा है, तो ये किसने कहा है? राहुल सांकृत्यायन ने। इसके अलावा कालिदास की एक पंक्ति भी दी गई है। तो इन्हों इन्होंने इन विषय को आधार बनाया है। अस्थि की जो महत्ता है तो वो बताया कि कालिदास की जो कथन है अस्थि को लेके, वो उसके माध्यम से उन्होंने वर्णित किया है। मानव की स्वार्थपरकता, अस्तित्व का चित्रण जो है वो किया गया है। सांस्कृतिक मूल्यों का किस प्रकार से विघटन हुआ है वो बताया है। शहरों में व्याप्त जो प्रदूषण की समस्या है इसका चित्रण हुआ है। पारिवारिक संबंधों में तनाव की बात की गई है। हिमालय से विश्वासघात का चित्रण जो चीन युद्ध का वर्णन है वो किया गया है। तो ये कहा गया कि हिमालय जो है वो पुकार रहा है, लेकिन उसकी आवाज़ क्यों नहीं आ रही है, क्यों सुनाई नहीं पड़ती? तो इसके लिए अलग अलग उन्होंने कारण जो है वो इसमें बताए हैं। कितना प्रदूषण हो गया है कि लोगों की जो है हिमालय की आवाज़ सुनाई नहीं पड़ रही है। तो इसी प्रकार से इस निबंध में अलग अलग चीज़ें देके बताई गई है। आप इसका विस्तार पूर्वक भी पढ़ सकते हैं, मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाया था। आपको प्लेलिस्ट में इसके ऊपर की सारी वीडियो मिल जाएगी, जो भी UPHESC का सिलेबस था, तो आप वो भी एक बार ज़रूर देख लें। तो अगला निबंध है विकलांग श्रद्धा का दौर। ये हरिशंकर परसाई जी का लेख है, निबंध है। तो ये एक व्यंग्य निबंधकार है, तो ये उनके द्वारा व्यंग्य निबंध है। उन्नीस सौ बयासी में इस निबंध को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। इसमें उन्होंने समय, समाज व राजनीति पर व्यंग्य किया है। 1975 से लेकर उन्नीस सौ उन्नासी तक की अवधि में लिखी गई ये लिखी गई है। इसमें दो घटनाओं का उन्होंने मुख्य रूप से जिक्र जो है वो किया है। 1975 से राजनीति की जो उथल पुथल हुई उसका जिक्र किया है, और 1976 में जो उनकी टांग टूट गई थी इनका वर्णन किया है। तो एक तरफ उन्होंने राजनीति विकलांगता, तो जो राजनीति में विकलांगता आ गई है उसका वर्णन किया है, साथ साथ शारीरिक विकलांगता का वर्णन भी उन्होंने किया था। तो इसके माध्यम से उन्होंने विकलांगता की बात जो है इसमें की गई है कि किस प्रकार जो है श्रद्धा जो लोगों के मन में भाव है वो विकलांग होता जा रहा है। अगला निबंध है शिव शंभू के चिट्ठे, जिसके लेखक है बालमुकुंद गुप्त जी। तो 1903 से लेकर 1907 के मध्य ये भारत मित्र में प्रकाशित हुआ था। शिव शंभू जो है इसमें एक कल्पित नाम है और इसमें उन्होंने गुप्त लॉर्ड कर्जन को शिव शंभू एक कल्पित नाम से संबोधित किया है। लॉर्ड कर्जन के जो शासनकाल में भारतीय जनता की जो दुर्दशा थी उसकी बारे में उन्होंने बताया है और इसके लिए उन्होंने लॉर्ड कर्जन को आठ चिट्ठे यानी पत्र लिखे थे। और इसमें दो निबंध या दो चिट्ठे और लिखे गए हैं, वो है लॉर्ड मिंटो को। तो इसमें दस हो गए, आप ये देख ले दस चिट्ठे हो गए, चिट्ठी हो गई।
उस समय की जो राजनीतिक गुलामी थी, लॉर्ड कर्जन का जो क्रूरता था, इन सब का वर्णन इस निबंध में किया गया है। ये भी एक व्यंग्यात्मक निबंध है। तो ये थे हमारे संपूर्ण निबंध जो कि UPHESC के सिलेबस में दिए गए हैं, उनके ऊपर एक संक्षिप्त विवरण। तो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।